फिर से स्वागत करता हूं आपका Bihar Board के नंबर वन चैनल में। जी हाँ दोस्तों, यानी आज हम लोग कवर करेंगे क्लास ट्वेल्व हिंदी के सेंटअप एग्जाम का Answer Key. अगर आप एग्जाम दे चुके हैं तो आप आसानी से अपने आंसर को चेकआउट कर सकते हैं, या जिसका अगर नहीं हुआ है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा है, यानी इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिए, या इस पीडीएफ को अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे, आपको same to same question paper देखने को मिलेगा। अगर इससे पहले जो एग्जाम दिए थे उसको पता चल गया होगा, जो ये मेरे पास से अगर क्वेश्चन पेपर लिए थे तो आपको पता चल गया होगा कि सेम टू सेम आपको क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेंगे। तो आपके लिए बेहतर है कि आप अच्छे से इसको नोट कर लीजिए या अच्छे से इसको अच्छे से रीड कर लीजिए, ऑब्जेक्टिव में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो गाइस, मैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए गाइस, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो आपके सब चीज़ दिया हुआ रहेगा, देखिए ये आर्ट्स कॉमर्स साइंस तीनों स्ट्रीम के लिए, जैसे आपको पता ही होगा। तो देखिए इसमें आपको यानी सिक्सटी ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, ठीक है। कुल प्रश्नों की संख्या जो होगा आपका सिक्सटी सिक्स का होगा, ठीक है। कुल मुद्रित पृष्ठों की संख्या जो होगा सोलह होगा। ये सारी चीज़ें इसमें दिया हुआ है और तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय लगेगा, जिसमें से आपको सिक्सटी ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। सिक्सटी ऑब्जेक्टिव में से आपको कितना का जवाब देना है, यानी मात्र है यानी फिफ्टी का जवाब देना है, ठीक है। फिफ्टी का ओनली ऑब्जेक्टिव का जवाब देना है। तो चलिए हम लोग फिर आगे देखते हैं कि इसमें सारा चीज़ें नियम शर्त और लागू दिया हुआ है, सब चीज़ आप जानती होंगे। तो चलिए आपके सामने जो फर्स्ट क्वेश्चन आ गया जो आपके स्क्रीन पर है, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि मोहन राकेश की एकांकी का शीर्षक है, यानी मोहन राकेश की एकांकी का शीर्षक है। तो चलिए इसका राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सिपाही की माँ, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इसमें। उसने कहा था शीर्षक कहानी में किस युद्ध का उल्लेख है, ठीक है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर आपको चूज करना है। पहला हमें कारगिल दिया, प्रथम विश्व युद्ध दिया हुआ है, द्वितीय विश्व युद्ध दिया हुआ है, हल्दी घाटी दिया हुआ है। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा इस नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पर, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंधित है, अर्धनारीश्वर किस विधा से संबंधित है। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो तीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। झूठन किस विधा की रचना है, जो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, झूठन किस विधा की रचना है। चलिए चार का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी option number B will be the right answer हो जाएगा। <clears throat> चलिए गाइस, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और आप लोगों को मैं बता देता हूं कि आप लोगों को एक बहुत ज़्यादा यानी सुनहरा अवसर है कि हम लोग एक क्रैश कोर्स स्टार्ट किया। उस क्रैश कोर्स के माध्यम से अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप बोर्ड एग्जाम में 80 से 90 परसेंट रिजल्ट कर सकते हैं। अगर आप एडमिशन करना चाहेंगे तो इस नंबर पर एक बार कॉन्टैक्ट कीजिएगा nine one six two zero five five zero nine zero, ठीक है। इसमें आपको model paper, practice set, important question, NCERT question, सारा चीज़ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Nine one six two zero five five zero nine zero इस नंबर पर एक बार आप व्हाट्सअप में संपर्क कीजिए, आपको उसका यानी क्रैश कोर्स में एडमिशन आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में। तिरछी कहानी के कहानीकार है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पांच नंबर का ऑप्शन नंबर बी इसका will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, उदय प्रकाश।
तो चलिए क्वेश्चन को हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखिएगा, इस क्वेश्चन में सुर सागर के रचयिता है, यानी सुर सागर के रचयिता है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी छह का आपका right answer will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सूरदास हो जाएगा। चलेगा इसको हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पुत्र वियोग की कविता की रचयिता है, यानी पुत्र वियोग कविता की रचयिता है। तो आपके सामने सात चार ऑप्शन दिया हुआ है, सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सुभद्रा कुमारी चौहान। चलेगा इसको हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत है। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर आपको चूज करना है। एकांकी, यात्रा संस्मरण, कहानी, ललित निबंध। ठीक है, आपके सामने इसका चार ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा आठ का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, ललित निबंध हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। प्राकृत वर्णन से संबंधित कविता है, यानी प्राकृत यानी प्राकृति वर्णन से संबंधित कविता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नौ तो नौ का right answer option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी उषा। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, दस नंबर का जो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, will be the right answer option number B यानी मलियस। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है। परगीत और समाज के साहित्य की विध, आ, किस विधा की रचना है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, आलोचनात्मक निबंध, ललित निबंध, उसके बाद आत्म आत्मकथा, उसके बाद निबंध दिया हुआ है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इलेवन का जो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी option number D will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, निबंध हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। उसने कहा था, यानी उसने कहा था का रचना वर्ष यानी कब हुआ है, यानी उसने कहा था जो रचना है उसका यानी कब हुआ था। तो बारह नंबर का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ पंद्रह में। चलेगा इस हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। परगीत और समाज के लेखक है, यानी परगीत और समाज के लेखक कौन है। तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A will be the right answer हो जाएगा, नामर नामवर सिंह। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दिगंबर का संधि विच्छेद है, यानी दिगंबर का संधि विच्छेद जो हो जाएगा आपका right answer option number A हो जाएगा, क्योंकि दिक ज्वर अंबर हो जाएगा। चलेगा इस हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। तो क्या कह रहा है कि अंश का अर्थ होगा, यानी अंश का जो अर्थ है तो क्या होगा, यानी कंधा दिया हुआ, हिस्सा दिया हुआ, आधा दिया हुआ, पूरा दिया हुआ है। तो 15 का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, चलेगा इसको हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। आस्तीन का सांप होना मुहावरे का अर्थ है, आस्तीन का सांप होना। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, यानी कपटी मित्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। गड़े मुर्दे उखाड़ना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा। तो ठीक है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, ये बहुत ही ईजी और इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है आपके लिए। तो ये पिछली बातें याद करना इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिएगा सो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। बरवे रामायण के रचिता है, यानी बरवे रामायण के रचिता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, एटीन का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या आपका, ए राइट आंसर हो जाएगा, यानी तुलसीदास, ठीक है। Option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिए गाइस, सो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं क्या कह रहा है। अधिनायक शीर्षक कविता के कवि है, अधिनायक शीर्षक कविता के कवि है, तो अशोक वाजपेयी दिया हुआ है, रघुवर सहाय दिया हुआ है, महादेव वर्मा दिया हुआ है, निराला दिया हुआ है। इसका नाइनटीन का right answer option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, रघुवीर शाह। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। भूषण किस काल के कवि है, भूषण किस काल के कवि है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। ट्वेंटी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी रीति काल की। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ज्ञानंदपति की कविता है, यानी ज्ञानंदपति की कविता आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नंबर वन का, ट्वेंटी वन का सॉरी सी नंबर यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गांव का घर will be the right answer हो जाएगा। चलिए गाइस, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। जयशंकर प्रसाद किस वाद से के कवि थे, यानी किस जयप्रकाश जयप्रसाद जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि थे। ट्वेंटी टू का right answer option number C will be the right answer हो जाएगा, छह वाद, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपकी स्क्रीन पे है। पुत्र वियोग किस प्रकार की कविता है, चलिए पुत्र वियोग किस प्रकार की कविता है, ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर आपका will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सौ यानी शौक गीत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। उषा कविता के कवि है, यानी उषा कविता के जो कवि है, ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी शमशेर बहादुर सिंह है, ठीक है। तो गाइस वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अपने दोस्तों में बस छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, अपने दोस्तों में ज़्यादा से वीडियो को शेयर कर दे ताकि आपका दोस्त भी इस वीडियो का लाभ ले सकेगा। और एक शेयर मेरे लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट रखता है। मैं आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट का वीडियो लेकर आऊँगा जो आपके एग्जाम में बिना कोचिंग के, बिना कहीं से आप बुक परचेस किए आप टॉपर करा सकता हूँ मैं आपको, ठीक है। तो आप मेरे साथ देते रहे और मैं आपका साथ पूरी तरह से हेल्प करता रहूँगा, ठीक है। चलिए गाइस, सो नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा। अकाल शब्द का विलोम है, ठीक है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। Twenty five twenty five number one question को ध्यान से देखिएगा तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, यानी सकू सुकाल हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका, सुकाल will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पूजा शब्द का विशेषण क्या होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूजा शब्द का विशेषण क्या होगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी पूज्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। तलवार शब्द का पर्यायवाची बताएं। तलवार शब्द का जो पर्यायवाची होगा तो क्या होगा इसका राइट आंसर आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा। ब्राह्मण शब्द का पर्यायवाची होगा, ब्राह्मण शब्द का पर्यायवाची होगा। ट्वेंटी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। अगर अगर जन्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है। नूतन शब्द का विलोम होगा, नूतन शब्द का विलोम होगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी पुरातन, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कीर्ति शब्द का विलोम है, कीर्ति शब्द का विलोम है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। थर्टी नंबर क्वेश्चन को आप क्या कह रहे हैं इसमें, option number C will be the राइट आंसर हो जाएगा, यानी अप्रकृति, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अरण्य का पर्यायवाची है, अरण्य का पर्यायवाची है। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा, तो इसका right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। आप शब्द है कौन सा सर्वनाम है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी टू का आपका will be the right answer option number A हो जाएगा, ठीक है, पुरुषवाचक। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। चराचर का संधि विच्छेद है, यानी चराचर का संधि विच्छेद आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। थर्टी थ्री का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी चर जोर आचर दिया हुआ है, ठीक है। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। परमोजस्वी का संधि विच्छेद है, यानी परमोजस्वी का संधि विच्छेद है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। थर्टी फोर का right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, परम जोर ओजस्वी। अन्वेषण कौन सा संधि है, अन्वेषण कौन सा संधि है, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा। अन्वेषण यानी option number A will be the right answer हो जाएगा, यन जोर संधि हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए थर्टी फाइव। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। गजानन कौन सा समास है, थर्टी सिक्स क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा स्क्रीन पे, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बहुविधि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। यक्षशाला कौन सा समास है, यक्षशाला कौन सा समास है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, option number C will be the right answer हो जाएगा, तत्पुरुष समास, ठीक है। रात दिन कौन सा समास है, रात दिन कौन सा समास है, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, option number A will be the right answer हो जाएगा, थर्टी एट, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इतिश्री होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, यानी इतिश्री होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। थर्टी नाइन क्वेश्चन का इसका राइट जो आंसर हो जाएगा, यानी समाप्त होना हो जाएगा। ये गलत मारा है, ये शुरू होना होता है, यानी श्री गणेश करना का मतलब होगा यानी शुरू होना, ठीक है। इसका दिस इज अ रॉन्ग, ठीक है, will be the right answer option number B right answer है, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तलवे चाटना मुहावरे का अर्थ होगा, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो तलवे चाटना मुहावरे का जो अर्थ होता है यानी खुशामद करना होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ढोल पीटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जोर से कहना। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा। चक्रपाणी कौन सा समास है, चक्रपाणी कौन सा समास है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए, तो इसका right answer option number A हो जाएगा और बहुविधि समास हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कमल नयन में कौन सा समास है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ईजी भी क्वेश्चन है। फोर्टी थ्री का right answer option number C हो जाएगा, यानी कर्मधारय समास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस, हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखिएगा। परम निमगन किस तत्पुरुष समास का उदाहरण है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, अधिकरण दिया हुआ है, संबंध दिया हुआ है, अपादान दिया हुआ है, कर्म दिया हुआ है। तो फोर्टी फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्टी फोर का आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, will be the right answer हो जाएगा संबंध, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जगन्नाथ का संधि विच्छेद क्या होगा, जगन्नाथ का शब्द संधि विच्छेद जो होगा 45 का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, यानी जगत जोर नाथ हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जगदीश का संधि विच्छेद है, तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, जगत जोर इस दिया हुआ है, जगत जोर इस दिया हुआ है। तो चाहिए देखिए चार का इसका राइट फोर्टी सिक्स का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी जगत जोर इस हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को, आप क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, पवित्र का संधि विच्छेद क्या होगा। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर जो हो जाएगा तो जो पोज और इत्र हो जाएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा फोर्टी सेवन का, ठीक है। सॉरी फोर्टी सेवन का आपका यानी पोज और इत्र होना चाहिए, पवित्र है तो ये हो इसका इसका यानी पोज और पवित्र हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए गाइस फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। उच्छ्वास का संधि विच्छेद है, यानी उच्छ्वास का संधि विच्छेद क्या होगा फोर्टी एट का, आप ध्यान से देखिएगा तो इसका क्या हो जाएगा, उत्जोर श्वास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वाडमीय का संधि विच्छेद क्या होगा, यानी वाडमीय का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका राइट आंसर जो आपका हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर फोर्टी नाइन का ए हो जाएगा, ठीक है, यानी वाक जोर मैं दिया हुआ है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। उत्कर्ष का विलोम क्या होगा, उत्कर्ष का विलोम जो होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पचास का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यानी अपकर्ष, ठीक है, option number B will be the right answer हो जाएगा। तो गाइस अब सिक्सटी में से आपको यानी फिफ्टी का ही जवाब देना है, बट हम आपको सिक्सटी सोल्यूशन कर देता हूँ। या तो देखिए ध्यान से क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहा है कि नयन का संधि विच्छेद होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा, नेज और अन हो जाएगा। पुत्र का पर्यायवाची है, यानी पुत्र का पर्यायवाची है, फिफ्टी टू का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो आपको पता ही होगा कि वो बेटा होगा पुत्र का, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पत्थर का पर्यायवाची है, यानी पत्थर का पर्यायवाची आपका क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पाषाण, ठीक है। चलिए गाइस तो फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नर का विपरीत शब्द क्या होगा, नर यानी लड़का होता है और नारी यानी लड़की होती है, तो जैसे कि पता होगा तो नर का यानी उल्टा क्या होगा, यानी लड़की होता है, लड़कियों को क्या बोलते हैं, नारी। Option number D will be the right answer हो जाएगा। जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो उसे क्या कहते हैं, जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो उसे क्या कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी विधुर, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, जो 56 आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है। कान देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, यानी कान देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, यानी ध्यान देना हो जाएगा। क्या हो जाएगा, option number C will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा। 57 का हृदय का विशेषण क्या होगा, तो ठीक है, इसका राइट आंसर आपको देना कमेंट सेक्शन में। चलिए महाशय का संधि विशेष क्या हो जाएगा, तो चलिए फिर इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, महाजोर आशाएं, देखो क्या हो जाएगा, महाजोर आशाएं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए कि फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। बैठक में कौन सा प्रत्यय है, बैठक में कौन सा प्रत्यय है, बैठक, ठीक है, तो बैठक में आपका प्रत्यय क्या होगा, आपका आंसर इसको कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और लंब लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, लंबोदर में कौन सा समास है, तो Lambodar will be the right answer, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बहुविधि समास हो जाएगा। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और मेरे चैनल में न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, और अपने छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ अपने दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से शेयर करता ताकि आपका दोस्त भी इस वीडियो का लाभ ले सकेगा। और गाइस आप इस पीडीएफ को कैसे प्राप्त कर सकते।